Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जब भी कोई भी स्टूडेंट ignou में अपना एडमिशन करता है, Fresh Admission करता है और एडमिशन की पेमेंट एटसेट्रा करके फॉर्म सबमिशन कर देता है, यानी कि सभी स्टेप्स एप्लीकेशन के कंप्लीट कर लेते हैं, तो उसके कितने टाइम के बाद आपका admission confirmation mail आता है, यानी कि कब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा, इसके बारे में ignou ने क्या ऑफिशियली अपनी वेबसाइट पे दिया हुआ है और एक्चुअल में क्या होता है, दोनों चीज़ें आपके सामने कवर करेंगे। तो सबसे पहले ignou ने लिखा है कि what is the time frame for getting confirmation of admission. तो इसमें आंसर है कि जब भी आप एडमिशन फॉर्म सबमिशन कर देते हैं ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल पे, तो उसके बाद रिसीव्ड फॉर्म्स को स्क्रूटनाइज किया जाता है और एलिजिबिलिटी कंडीशंस से मैच किया जाता है कि आप उस कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। अगर एलिजिबल हैं तो एडमिशन कंफर्म कर दिया जाता है और इनएलिजिबल हैं तो एडमिशन कैंसिल कर दिया जाता है। और जो फॉर्म्स हैं वो रीजन वाइज प्रोसेस किए जाते हैं, first come first serve basis पे उनको कंप्लीट किया जाता है। तो टाइम रिक्वायर्ड है वो वेरी करता है डिफरेंट रीजनल सेंटर्स में, क्योंकि आपके admission confirmation का कार्य विभिन्न रीजनल सेंटर्स का है और आप लोगों के रीजनल सेंटर के पास कितना वर्कलोड है उसके अनुसार आपका टाइम वेरी करेगा। अब जनरली अगर बात की जाए तो अब आपकी एडमिशन फीस पेमेंट करने के लगभग 20 से 25 दिन में आपका admission confirmation आ जाता है और बहुत बार तो वन वीक के अंदर भी आ जाता है, लेकिन लास्ट डेट के वन वीक के बाद तक सभी स्टूडेंट्स के एडमिशन कंफर्म कर दिए जाते हैं। तो ये आपका डिटेल्स है। आज की वीडियो में इतना ही। कैसे चेक करते हैं ये वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन की हुई है, आप चेक कर सकते हैं कि कैसे एडमिशन कंफर्म हुआ नहीं, कैसे आप चेक कर पाएंगे।